हेलो दोस्तों, welcome to Dev MTR और आप देख रहे हैं Bajaj Avenger 160 street का ब्लैक कलर। टोटल दो कलर में आती है, जिसमें रेड और ब्लैक कलर मिल जाते हैं। बाकी इसमें क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं, माइलेज कितना देती है, टॉप स्पीड कितने तक जाती है, ऑन रोड कीमत कितनी है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले प्राइस की बात करते हैं। तो इस बाइक की ऑन रोड कीमत है एक लाख पैंतालीस हज़ार के आसपास। और दोस्तों अगर हम बात करें बजाज एवेंजर 220 क्रूज के बारे में, तो उस बाइक की ऑन रोड कीमत है एक लाख तिहत्तर हज़ार के आसपास, जो मैंने आपको ROLTA BAJAJ की बताई है। सबसे पहले आप इस बाइक के साइड प्रोफाइल की तरफ देखेंगे तो एवेंजर का यहाँ पर आपको थ्री डी क्रोम के साथ लोगो मिलता है। बाकी यहाँ पर आपको ग्रे कलर और ब्लैक कलर के काफ़ी शानदार ग्राफिक्स और 13 लीटर का यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है। बाकी ऊपर में आपको मिलती है फाइबर बॉडी, यहाँ पर आपको पेट्रोल टैंक का कैप, यहाँ पर आपको fuel gauge, gear neutral indicator, यहाँ पर आपको टर्न इंडिकेटर, चेक इंजन की वार्निंग की लाइट यहाँ पर आपको मिलती है। बाकी हैंडल बार की बात करें तो नॉर्मल यहाँ पर आपको हैंडल बार मिलती है, एवेंजर की ब्रांडिंग। कंसोल यहाँ पर आपको सेमी डिजिटल मिलता है, जिसमें आपको स्पीडोमीटर एनालॉग में, एबीएस की लाइट, बजाज की लाइट, ओडोमीटर, ट्रिप मीटर मिल जाता है। बाकी साइड स्टैंड की वार्निंग्स होती है। बाकी यही इसमें आपको फीचर्स मिलते हैं, इससे ज़्यादा फीचर्स आपको मिलते हैं एवेंजर 220 क्रूज में। बाकी कंसोल में आपको ऑरेंज कलर की लाइट जलती हुई दिखाई देगी। मिरर यहाँ पर आपको एकदम स्ट्रेट मिलते हैं। नीचे में आपको पासिंग का बटन, अपर डिपर, इंडिकेटर और हॉर्न, और साइड में आपको मिलते हैं एल्यूमिनियम के लीवर। यहाँ पर आपको मिलते हैं बार एंड, और यहाँ पर आपको मिलता है और इंजन के नीचे में हेडलाइट, और यहाँ पर आपको सेल्फ स्टार्ट। तो चलिए मैं आपको इसके एग्जॉस्ट की साउंड को सुना देता हूँ। तो आपको इसके एग्जॉस्ट का साउंड कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपकी हाइट कम है, 5 फीट के आसपास है, तो ये जो सीट है वो काफ़ी कंफर्टेबल रहेगी, काफ़ी लॉन्ग सीट मिल जाती है। इसमें आपको सात सौ सैंतीस एम एम की सीट हाइट मिलती है, जो कि होंडा एक्टिवा स्कूटर के लगभग बराबर है। यहाँ पर 160 स्ट्रीट का स्टिकर है, जैसा कि यहाँ पर आपको ड्यूअल टोन कलर के ग्राफिक्स, फुली फाइबर बॉडी के साइड बॉडी पैनल मिलते हैं। ये है इसका पूरा का पूरा चेसिस। और इंजन की तरफ चलते हैं, यहाँ पर दिया है इसका की पॉइंट और चाबी यहाँ पर आपको वही पुराने ओल्ड लुक के साथ मिलती हैं। दोनों तरफ स्पार्क प्लग मिलते हैं, एफआई सिस्टम के साथ ये बाइक आती है। इंजन के ऊपर D T S I twin spark की ब्रांडिंग है और यहाँ पर आपको इंजन ऑयल का कैप, यहाँ पर सेल्फ की मोटर और क्रैश गार्ड यहाँ पर आपको नहीं मिलता है, जो आपको अलग से लगवाना पड़ता है। यहाँ पर आपको मिलता है ऑक्सीजन सेंसर। और ये वाला जो वायर है वो आप देख सकते हैं, ये आपको ब्रेक पैड का वायर मिलता है। जैसा कि अगर आप ब्रेक को दबाते हैं तो इसकी जो टेल लाइट है वो जलती है। और यहाँ पर आपको थोड़ा सा मफलर गार्ड मिल जाता है कैटालिटिक कन्वर्टर के ऊपर। एक सौ छप्पन एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है, एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाते हैं। बाकी एग्जॉस्ट आपको मिलता है पूरा का पूरा मैट ब्लैक फिनिश में। अगर आप पीछे में कोई सवारी बैठाते हैं तो यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। पीछे में थोड़ी सी सिल्वर फिनिशिंग मिलती है। बाकी रियर में दिया है five step adjustable twin shock absorber type का यहाँ पर आपको एडजस्टेबल सस्पेंशन का सेटअप और पीछे में आपको एमआरएफ कंपनी के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं जो कि 130 90 15 का साइज का यहाँ पर आपको मिल जाता है। आगे में आपको 17 इंच और पीछे में आपको 15 इंच का एलॉय व्हील मिलता है 140 mm के आसपास। यहाँ पर आपको ड्रम ब्रेक का सेटअप मिलता है जिसमें आपको ब्रेकिंग काफ़ी इफेक्टिव तरीके से काम करती है। इसका जो पीछे वाला बैकरेस्ट है यहाँ पर आपको एक स्टील की प्लेट दी गई है और यहाँ पर आपको मिलती है फुली फाइबर बॉडी का सेटअप ब्लैक कलर में। अगर हम रियर पोर्शन की बात करें तो ऊपर में कंपनी ने इसमें रबड़ की ग्रिप का इस्तेमाल किया गया है पकड़ने के लिए। बाकी यहाँ पर ग्लॉसी फिनिश हेलोजन यहाँ पर आपको टेल लाइट का सेटअप मिलता है। यही टेल लाइट आपको मिलती है 220 क्रूज में और यहाँ पर आपको हेलोजन इंडिकेटर मिल जाते हैं जिसमें क्रोम आपको देखने को नहीं मिलता है। क्रोम जो है आपको मिलेगा वो आपको मिलेगा 220 क्रूज में। इसमें दिया है 160 सीसी का air cooled four stroke two valve SOHC twin spark DTSI FI engine. ये इंजन 15 पीएस की पावर देता है 8500 आरपीएम पर और 13.7 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है 7000 आरपीएम पर। 115 किलोमीटर प्रति घंटे के आसपास टॉप स्पीड मिल जाती है। बाकी 42 से 45 किलोमीटर प्रति लीटर का माइलेज मिलता है एक लीटर पेट्रोल में। यहाँ पर आपको छोटा सा विंडशील्ड मिलता है जबकि 220 में काफ़ी बड़ा मिल जाता है। इसके साथ ही यहाँ पर आपको सिल्वर फिनिशिंग मिलती है। ये जो पूरा का पूरा पार्ट है वो आपको फाइबर बॉडी के साथ मिलता है। बाकी हेलोजन हेडलाइट का सेटअप और नीचे में आपको एलईडी डीआरएल। तो सबसे पहले मैं चाबी को यहाँ से ऑन कर देता हूँ और इंजन को मैं करता हूँ यहाँ से ऑन। जैसा कि बाइक स्टार्ट हो चुकी है अभी आप इसकी ऊपर में हाई बीम को देख पा रहे हैं, नीचे में आपको लो बीम के तौर पर आपको एलईडी डीआरएल का सेटअप देखने को मिल जाता है। यही चीज़ आपको मिलती है 220 क्रूज में, हेलोजन इंडिकेटर मिलते हैं और यहाँ पर आपको नंबर प्लेट लगेगी। बाकी फ्रंट में आपको थोड़े से रबर गेटर मिलते हैं जिससे इसका जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा रेट्रो लगे और सस्पेंशन की जो लाइफ है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज भी हो जाती है। इस बाइक का जो आगे वाला मडगार्ड है वो आपको मिलता है प्लास्टिक बॉडी का। सेफ्टी की बात करें तो 280 mm की डिस्क मिलती है एबीएस के साथ। जैसा कि यहाँ पर आपको 90 90 17 का ट्यूबलेस टायर मिल जाता है आगे में और आगे में 17 इंच का एलॉय व्हील मिलता है, जबकि पीछे में आपको 15 इंच का एलॉय व्हील देखने को मिलता है। इसी हिसाब से जो बाइक है वो आपको थोड़ी सी उठी हुई नजर आती है। अगर हम चलते हैं इसके दूसरी साइड में तो यहाँ भी आपको सेम चीज़ें वही मिल जाती हैं। दूसरी साइड वाली यहाँ पर आपको मिलता है कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड और ये जो क्रैश गार्ड है वो अभी असेंबल नहीं है, जो कंपनी इसको लगा कर देती है। और इसके साथ यहाँ पर आपको ओपन चेनसेट कवर मिलता है फाइबर बॉडी के साथ। आगे वाले टायर में, पीछे वाले टायर में कितने कितने पॉइंट हवा रखनी है यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुट रेस्ट।
इस बाइक में आपको मिलता है इलेक्ट्रॉनिक फ्यूल इंजेक्शन का सिस्टम, जैसा कि इस बाइक में आपको कम से कम डेढ़ लीटर पेट्रोल आपको रिजर्व करके रखना पड़ेगा। यहाँ पर आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है। अगर आपके जो पैर हैं वो छोटे हैं तो थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। बाकी यहाँ पर गियर पैटर्न आप देख सकते हैं, साइड स्टैंड इंजन कट ऑफ का यहाँ पर आपको सेंसर फीचर्स भी मिलता है, बाकी मेन स्टैंड भी मिल जाता है। तो मैंने अभी इस बाइक के साइड स्टैंड को यहाँ से डाउन कर दिया है। सबसे पहले मैं बाइक को यहाँ से स्टार्ट कर देता हूँ। आप साइड स्टैंड की वार्निंग की लाइट को आप देख सकते हैं मीटर कंसोल में, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं बाइक न्यूट्रल में है। जैसे ही मैं इसमें क्लच को दबाकर गियर को डालता हूँ, इंजन इसका तुरंत बंद हो जाता है, कट ऑफ हो जाता है सेफ्टी फीचर्स के लिए। तो दोस्तों अगर आप इस बाइक को ख़रीदना चाहते हैं, अगर आप कोलकाता, हावड़ा, हुगली आसपास से हैं तो आप ROLTA Bajaj Baguiati Vip road Kolkata showroom में विजिट कर सकते हैं। इस शोरूम पर आपको बजाज की सारी बाइक मिल जाएंगी। इसके साथ ही ये है बजाज पल्सर 125 सीसी का कार्बन एडिशन, जिसमें कंपनी ने ब्लू कलर का इस्तेमाल किया गया है। ये कलर आपको मिलता था पहले पल्सर 150 में, तो आने वाले समय में पल्सर 150 में न्यू अपडेट आने वाला है। इसके साथ ही ये है बजाज पल्सर एन वन सिक्सटी और आज की डेट में इसकी ऑन रोड कीमत है एक लाख अट्ठावन हज़ार और ये है टू ट्वेंटी क्रूज जो कि एक लाख तिहत्तर हज़ार के आसपास मिल जाती है। और यहाँ पर खड़ी है N S two hundred, Dominar दो सौ पचास, एन टू फिफ्टी और Dominar four hundred Rolta Bajaj Baguiati Kolkata showroom में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर।